आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम MithunSingh और आप 50 कंप्यूटर के फुल फॉर्म वाले क्वेश्चन देखना शुरू कर चुके हो। तो चलिए मैं आपको बता दूं, कोई भी एग्जाम आप देने के लिए जा रहे हो, कंप्यूटर एग्जाम, कंप्यूटर के क्वेश्चन आते ही हैं और फुल फॉर्म तो आता ही है। तो टोटल 50 क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, 50 फुल फॉर्म के क्वेश्चन जो मैं आपको बताऊंगा। इसकी पीडीएफ भी कैसे लेनी है उसके बारे में भी आपको मैं बता दूंगा। तो अगर आप नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो नन्ना मुन्ना बेल आइकन है उसे दबा दीजिए और नीचे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा कमेंट में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां से जुड़ जाना है आपको। तो चलिए देखते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। पहला है कि पीडीए का फुल फॉर्म क्या है। तो देखो मैं आपको बिल्कुल आसान भाषा में समझा देता हूं। पी फॉर पर्सनल और डी फॉर डिजिटल असिस्टेंट, यानी कि ये आंसर कहां आपको दिख रहा है, ऑप्शन नंबर बी में। तो ये क्या होगा, बी इसका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं और इस बार आपको flops, F L O P S, flops का फुल फॉर्म बताना है। तो एफ फॉर हो जाएगा floating, O for operations, P for per और एस फॉर सेकेंड, यानी कि इसका राइट आंसर क्या होगा, अगेन बी हो जाएगा करेक्ट। आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर बढ़ते हैं और आपको बताना है F O R T R A N, इसका फुल फॉर्म क्या होगा। तो देखिए इसका फुल फॉर्म बिल्कुल आसान होगा। देखो जितना बड़ा ये आपको लग रहा है लेकिन उतना बड़ा इसका राइट आंसर नहीं होगा। बिल्कुल इसका जो राइट आंसर जाएगा दोस्तों वह जाएगा फॉर्मूला ट्रांसलेशन, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। सी ओ बी ओ एल, इसका फुल फॉर्म क्या होगा। तो बिल्कुल ये बड़ा सा जाएगा और इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वह होगा कॉमन बिजनेस ओरिएंटेड लैंग्वेज। तो ये आपको राइट आंसर कहाँ दिख रहा है, देखिए कॉमन बिजनेस ओरिएंटेड लैंग्वेज, यानी कि ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव में, what is the full form of WAN, W A N. देखो वैन और इसके बाद बिल्कुल अगला क्वेश्चन जो है मैन का है। तो एक फुल फॉर्म अगर आपने याद रख लिया तो दूसरा बिल्कुल अपने आप याद हो जाएगा। तो देखो डब्ल्यू फोर हो जाएगा वाइट, ए फोर हो जाएगा एरिया और एन फोर हो जाएगा नेटवर्क, यानी कि इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा वाइड एरिया नेटवर्क। और इसी तरह से आप लोग गेस कर सकते हो मैन का फुल फॉर्म क्या हो जाएगा। एम फोर आपको बस इतना याद रखना है, M E T R O metro area network, यानी कि सॉरी ये नहीं होगा, ये ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर। एल टी यू का फुल फॉर्म क्या होगा। तो देखिए एल टी यू का फुल फॉर्म होगा एल फॉर लिक्विड। देखो लिक्विड कहाँ मिल रहा है, यानी कि यहाँ।
एल फॉर लिक्विड और डी फॉर हो जाएगा डिस्प्ले और you for हो जाएगा यूनिट, यानी कि ऑप्शन नंबर हमारा हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। देखो अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो मैं आपको बता दूं, इंस्टाग्राम पे आप मुझे फॉलो कर सकते हो at the rate I MithunSingh पे, और वहां आप बोल सकते हो कि कंप्यूटर के जो फुल फॉर्म के 50 क्वेश्चन हैं, टॉप 50 क्वेश्चन, आप उसके लिए मुझे मांग सकते हो फुल फॉर्म के लिए। देखो और यहाँ पे आप मेल करके भी मांग सकते हो अगर आप इंस्टा पे नहीं हो, your MithunSingh at the rate Gmail dot com पे। दोनों मीडियम मैंने आपको समझा दिया। और आपको मैं बता दूं, ये बिल्कुल आपके एक छोटा सा सहयोग चाहिए आपसे मुझे, बिल्कुल एक मैगी का पैक खाते हो ना आप, मैगी वाली पैकेट, जी हाँ, उतना ही पे आपको करना है। बिल्कुल ट्वेल्व रुपीज़ में एक छोटा आपको मुझे पे करना है, मैं आपको इसकी पीडीएफ दे दूंगा। एक बात मैं बता दूं, अगर आपको लग रहा है कि मैं आपसे पैसे ले रहा हूं, गलत कर रहा हूं, तो मैं आपको बता दूं, आप सारे चीज़ को पीडीएफ लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इसमें अगर आप नोट डाउन करोगे तो एक बार आपका रिकॉल भी हो जाएगा पढ़ने के साथ साथ। तो ये बातें हैं, वीडियो देखते जाओ, सुनते जाओ और लिख लो। पैसे लगाने की जरूरत नहीं है। बारह रुपया बचाना चाहते हो तो बचा सकते हो। जिनके पास टाइम नहीं है और जो लैपटॉप या मोबाइल पे पढ़ना पसंद करते हैं वही इसे खरीदें, जिनके पास समय का अभाव है, दिक्कत है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट की ओर। What is the full form of G A I S? तो देखिए जी ए I S का फुल फॉर्म हो जाएगा दोस्तों गेटवे इंटरनेट एक्सेस सर्विस, यानी कि इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर बढ़ते हैं नाइन की ओर। डी टी पी का फुल फॉर्म क्या है? तो देखो यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा डी फॉर डेस्कटॉप और P for publishing, D for desktop और पी फॉर पब्लिशिंग, और इसका जो राइट आंसर है वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की ओर। आपको बताना है फैट। जी हाँ, फैट का फुल फॉर्म क्या होगा? तो बिल्कुल देखो एफ फोर हो जाएगा फाइल और ए फोर हो जाएगा एलोकेशन और टी फोर टेबल। तो इसका राइट आंसर आपको कहाँ दिख रहा है? जी हाँ, बिल्कुल ऑप्शन नंबर डी की ओर। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर, बिल्कुल एक वाईफाई आप लोगों ने हर जगह सुना होगा, रेलवे स्टेशन पे फ्री में मिलती है। तो देखो वाईफाई का जो फुल फॉर्म है वह है वायरलेस। देखो यहाँ आपको सबसे पहले कहाँ दिख रहा होगा, सारे में वायरलेस आपको दिख रहा होगा, लेकिन फाइडिलिटी आपको जो है ऑप्शन नंबर सी में दिख रहा है और यही इसका क्या है, राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर, और वैसे भी देखो आप शॉर्टकट एक ऐसे याद रख सकते हो, डब्ल्यू आई, देखो सारे में है वाई वायरलेस, तो इसे आप नेग्लेक्ट कर सकते हो एफ आई से, एफ आई यहाँ आपको दिख रहा होगा, यानी कि C is the right answer. बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की ओर, और इसका जो राइट आंसर है सी यू आई का फुल फॉर्म क्या है? तो देखो सी यू आई का फुल फॉर्म हो जाएगा कमांड यूजर इंटरफेसेस। तो देखो कमांड यूजर सबसे पहले कहां दिख रहा है आपको, ऑप्शन नंबर सी में। अब देखो आगे बढ़ें उससे पहले आप लोगों को बिल्कुल एक बेसिक सा तीन क्वेश्चन को आंसर करना है। मैं देखना चाहूंगा कि कितने लोगों ने यहां तक इस वीडियो को देखा। आपको बताना है रैम का फुल फॉर्म, आपको बताना है रोम का फुल फॉर्म। देखो ये बिल्कुल आसान है, इसलिए मैंने इसे नहीं बताया है। रैम, रोम और सीपीयू का फुल फॉर्म आप लोग बता दो ताकि और भी लोग जिन्हें नहीं भी आता है वो कमेंट करके देख सकें और thank you जरूर बोल दें जो तीनों का आंसर कर दें। मैं चाहूँगा और लोग उसे thank you करें और उनके कमेंट को लाइक जरूर दें। आप पढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन की ओर और, इसका जो फुल फॉर्म है वी एल एस आई का फुल फॉर्म क्या है? तो देखो we four हो जाएगा वेरी और एल फोर हो जाएगा लार्ज, तो दो वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेटेड, और इंटीग्रेटेड का मतलब होता है जोड़ना, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। पढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की ओर, ओ एम आर है। तो देखिए ओ एम आर यानी कि आप जो O M R, O M R sheet जो भर के आप देते हो तो उसका फुल फॉर्म क्या होता है? तो देखो बिल्कुल आपको जानना चाहिए, इसका राइट आंसर है देखो ऑप्टिकल मार्क रीडर, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका क्या होगा, एस नहीं लगाना है आपको, सिर्फ लगाना है ऑप्टिकल मार्क रीडर, यानी कि ऑप्शन नंबर बी क्या होगा इसका करेक्ट हो जाएगा, ए हो जाएगा इनकरेक्ट। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की ओर, ओ डी बी सी का फुल फॉर्म क्या है? तो देखो ओ फोर हो जाएगा open, D for data, B for base and connectivity. इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो आपको दिख गया होगा, ओपन डेटा बेस कनेक्टिविटी। तो कहाँ है कनेक्टिविटी? बिल्कुल ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की ओर, what is the full form of O L E? O L E का फुल फॉर्म क्या है? ऑब्जेक्ट लिंकिंग एंड एम्बेडिंग। तो देखो इसका जो राइट आंसर आपको दिख रहा होगा ऑब्जेक्ट लिंकिंग एंड एम्बेडिंग, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की ओर, what is the full form of one, O N E one. One का फुल फॉर्म हो जाएगा दोस्तों ओपन नेटवर्क। देखो ओपन नेटवर्क आपको कहाँ कहाँ दिख रहा है, ओपन नेटवर्क यहाँ दिख रहा है, ओपन नेटवर्क आर्किटेक्चर, यानी कि इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन की ओर, what is the full form of O O A? O O A का फुल फॉर्म हो जाएगा, देखो ओ फोर हो जाएगा ऑब्जेक्ट और ओ फोर हो जाएगा ओरिएंट एंड एनालिसिस, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन की ओर, what is the full form of O O A D? तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वह हो जाएगा object oriented analysis and design. बिल्कुल देखो यहाँ पे क्या था, ओ ओ ए था और यहाँ पे क्या है, डी ऐड हो गया। तो देखो इसका राइट आंसर आप लोगों ने क्या लगाया था, एनालिसिस लगाया था। अब यहाँ पे आपको डी जोड़ देना, यानी कि क्या हो जाएगा, डिजाइन ऐड हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की ओर, और ओ ओ पी का फुल फॉर्म क्या है? तो बिल्कुल ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग। तो देखो कहाँ है आपका, ऑप्शन नंबर सी में क्या है, आंसर है आपका छिपा हुआ। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन की ओर, what is the full form of O O P S? तो देखो ओ ओ पी एस का फुल फॉर्म हो जाएगा ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग सिस्टम। तो देखो कहाँ है ऑप्शन बी में। देखिए मैं चाहता हूं आप लोग इसे बिल्कुल एक पेन पेपर ले लो और आराम से सारे क्वेश्चन को लिख लो, ताकि एक आगे जो एग्जाम है उसके लिए आप तैयारी कर पाओ। तो देखो What is the full form of O S I? तो देखो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वह हो जाएगा ओपन सिस्टम इंटर कनेक्शन। तो देखो ओपन इंटर कनेक्शन कहाँ है, ऑप्शन नंबर बी में है। तो ये इसका राइट आंसर नहीं, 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 बिल्कुल नहीं। इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वह देखो यहाँ पे आपको दिखेगा ओपन सिस्टम। अब देखो ओपन सिस्टम कहाँ पे है, ओपन सिस्टम आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट हो जाएगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 23 की ओर। What is the full form of PCI? तो देखो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वह हो जाएगा, यहां से देखो पेरिफेरल कंपोनेंट इंटरकनेक्ट, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 24 की ओर। What is the full form of PDF? बिल्कुल आप लोग पीडीएफ के लिए परेशान रहते हो, तो इसका फुल फॉर्म क्या है, पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट। तो देखो यहाँ पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट कहाँ है, ऑप्शन नंबर डी में। तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 25 की ओर। What is the full form of PLC? यानी कि इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा प्रोग्रामेबल लॉजिक कंट्रोलर। तो देखो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा लॉजिकल कंट्रोलर, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर नहीं होगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा देखो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी में, ये डी इसका क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। सारे ऑप्शन देखो एक जैसे ही दिखाई पड़ते हैं, कंफ्यूज नहीं होना है आपको। पीपीपी का फुल फॉर्म क्या है, तो देखो पीपीपी का फुल फॉर्म है peer to peer protocol, peer to peer protocol, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 27 की ओर। आरटीएफ का फुल फॉर्म आपको बताना है। तो देखो आरटीएफ का फुल फॉर्म होगा रिच टेक्स्ट फॉर्मेट। तो बिल्कुल आसान सा है, रिच टेक्स्ट फॉर्मेट, यानी कि Ambani ji, option number D इसका क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 28 की ओर। और देखो जो लोगों ने बिल्कुल वो नोकिया का फोन यूज किया होगा, एसएमएस उन्हें याद होगा, दो रुपए कटते थे। तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वह होगा, अब देखो मैं चाहूंगा जिन लोगों ने नोकिया में खूब सारे एसएमएस करे हैं अपने गर्लफ्रेंड को, बॉयफ्रेंड को, हस्बैंड को, वाइफ को, व्हाटएवर जिसे भी किया, बेस्ट फ्रेंड को, बेस्टी को, तो कमेंट करके अपनी यादें जरूर लिखें आप। देखना चाहूंगा किन किन लोगों ने एसएमएस का यूज़ किया था। अब एसएमएस करते हो वो तो अब व्हाट्सएप हो गया। अब देखो एसएमएस का फुल फॉर्म है शॉर्ट मैसेज सर्विस, यानी कि इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 29 की ओर। एस एम टी पी का फुल फॉर्म क्या है, तो देखो S for simple, M for mail, T for transfer and P for protocol. तो इसका जो राइट आंसर आपको दिख रहा होगा यहां से आप देख सकते हो सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, what is the full form of S N A? S N A का फुल फॉर्म हो जाएगा सिस्टम नेटवर्क आर्किटेक्चर, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन 31 की ओर। टीबी का फुल फॉर्म बिल्कुल जीबी। अब देखो आप लोग नीचे कमेंट करके देखो, आप लोगों के लिए मैं टास्क ज्यादा कर रहा हूं। केबी, जीबी आपको बताना है, है ना। और बी का भी फुल फॉर्म आप लोग बता देना क्या होता है, हाँ ना। आप जैसे यूज करते हो कोई पेज खोलने के लिए तो के बी में पेज खुलता है, एंड then M B, लो एक और मैं लिख देता हूँ एम बी, इसका भी फुल फॉर्म आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताएँ। तो देखो टी बी का यहाँ फुल फॉर्म हो जाएगा टेरा बाइट, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका राइट हो जाएगा। तो आप लोग कमेंट करके जरूर बताएँ ये जी बी का, एम बी का और के बी का और बी का, तो जरूर आप लोग बता दें। और हो सके तो आप लोग प्लीज़ ये भी बता दो वन जी बी में कितना एम बी होता है। नीचे प्लीज़ कोई अगर जानकार लोग हैं, कोई नॉलेजेबल पर्सन है तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बता दें। मैं तो हार्ट से बना ही दूँगा। और आप लोग भी लाइक करके उस बंदे को या फिर जो लड़की या लड़का स्टूडेंट है जो भी हो उसके एफर्ट को ज़रूर अप्रिशिएट करें आप। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 32 की ओर। What is the full form of VAN? V A N का फुल फॉर्म क्या होगा? तो we four हो जाएगा वर्चुअल एरिया नेटवर्क, यानी कि राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। बढ़ेंगे 33 की ओर। वी ए एस टी वास्ट का फुल फॉर्म क्या है? तो देखिए वेरी स्मॉल, देखो वेरी स्मॉल कहाँ है आपको दिख रहा होगा ऑप्शन नंबर बी में, तो बिल्कुल यहीं से आगे बढ़ जाएँगे, बी इसका क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 34 की ओर और आपको बताना है वी बी का फुल फॉर्म। तो V for virtual, B for basic, यानी कि आपको ऑप्शन नंबर कहाँ दिखेगा, बी में दिख जाएगा। आगे बढ़ेंगे वी सी प्लस प्लस का फुल फॉर्म, तो देखो वर्चुअल सी सी प्लस इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर इसका क्या होगा, ए सॉरी बिल्कुल नहीं, ये होगा इसका right, visual C plus plus होगा, visual, V for visual, sorry. आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 36 की ओर। वी सी डी का फुल फॉर्म, देखो we four हो जाएगा वीडियो और सी फोर हो जाएगा कॉम्पैक्ट कॉम्पेटेबल डिस्क, यानी कि इसका आंसर हो जाएगा बी नंबर पे। और अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 37 की ओर और आपको बताना है वी एस का फुल फॉर्म क्या है। तो विजुअल स्टूडियो, बिल्कुल आसान सा आंसर है ऑप्शन नंबर बी। 38 की ओर बढ़ते हैं एक्स एच टी एम एल। तो देखो मैं आपको बता दूँ एच टी एम एल का अगर आपको फुल फॉर्म याद है तो उसमें सिर्फ आपको एक्स के जगह पे एक्सटेंसिबल लगा देना है। तो देखो हाइपर टेक्स्ट मेकअप लैंग्वेज आपको पता ही है, तो आपका जो यहाँ पे होगा आंसर ये एक्स फोर हो जाएगा एक्सटेम्बल, बिल्कुल, और इसे राइट आंसर कर देंगे हम लोग डी के साथ चले जाएँगे। आगे बढ़ते हैं 39 की ओर। What is the full form of X M L? तो बिल्कुल एक्स एम एल का फुल फॉर्म जो है वो हो जाएगा extensible markup, sorry markup, हाँ बिल्कुल लैंग्वेज। तो इसका जो राइट आंसर है देखिए आपको दिख जाएगा मार्कअप यहाँ कहाँ पे है, ऑप्शन नंबर बी में आपको दिख जाएगा। आगे बढ़ेंगे और बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 40 की ओर, और 40 का क्वेश्चन है what is the full form of X S L. तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों extensible system sheet language. Sheet language आपको कहाँ दिख रहा होगा, यहाँ दिख रहा है, लेकिन यहाँ पे क्या है, स्टाइल है, और स्टाइल इसका राइट आंसर बिल्कुल है, यानी कि D is the right answer. पढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 41 की ओर। What is the full form of I L? I L यानी कि इंटरमीडिएट लैंग्वेज। तो बिल्कुल आसान सा ये क्वेश्चन था, इंटरमीडिएट लैंग्वेज यानी कि बी नंबर क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। बढ़ते हैं 42 की ओर। आई ओ पी, I for input, O for output और पी फॉर प्रोसेसर, यानी कि बिल्कुल सिंपल सा आई ओ पी का फुल फॉर्म क्या हो जाएगा, इनपुट आउटपुट प्रोसेसर। तो देखिए कहाँ है आपका राइट आंसर, आंसर है आपका डी में छिपा हुआ। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 43 की ओर। जी एम एल का फुल फॉर्म बताना है तो G for general, M for markup और लैंग्वेज, जनरल मार्कअप लैंग्वेज, यानी कि ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। बढ़ेंगे 44 की ओर। ट्रिपल एल यानी कि एल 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 का फुल फॉर्म क्या होगा, लो लेवल लैंग्वेज। बिल्कुल आसान सा आंसर सी इसका करेक्ट हो जाएगा। बढ़ते हैं एच एल एल, यहाँ पे आपको देखो एक के साथ एक फ्री वाला ऑफर लेना है, L for low, H for high, तो आपको high language, sorry high level language इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 46 की ओर। What is the full form of fax? जी हाँ, एफ ए एक्स, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा F for far, A for away और एक्स फॉर जेरॉक्स, यानी कि A is the right answer. चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 47 की ओर। What is the full form of M P U? तो देखो एम पी यू का फुल फॉर्म हो जाएगा प्रोसेसर यूनिट और एम फोर क्या हो जाएगा, माइक्रो, माइक्रो प्रोसेसर यूनिट, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। और बस 47 तक ही था। देखो आपको ये वीडियो पसंद आए हो, आपको पसंद आया है तो प्लीज़ इसे एक लाइक ज़रूर दें, अपने दोस्तों तक ज़रूर शेयर करें। अगर आप एसएससी किसी बैंकिंग की भी तैयारी कर रहे हो, ऐसे क्वेश्चन बार-बार पूछे जाते हैं सारे एग्जाम में, तो प्लीज़ इस वीडियो को शेयर करें। के बी, एन बी कोई भी एग्जाम हो, कंप्यूटर जिसमें भी इंक्लूडेड है, ये उसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। थैंक यू सो मच, आपने इतना कीमती वक्त दिया। सारे क्वेश्चन का आंसर जरूर करें, हो सके तो इसे पेन पेपर पर नोट कर लें। और पीडीएफ खरीदने के लिए जो मैंने आपको यहाँ पे देखो ये बातें बताई थी, आप पीडीएफ ले सकते हो। आपको मैं दिखा देता हूँ, वेट कर लो थोड़ा सा क्योंकि मैं बहुत आगे आ चुका था। और ये क्वेश्चन नंबर पेज नंबर 7 में, जी हाँ, यहाँ से देख सकते हो मेरे इंस्टा आईडी at the rate I MithunSingh पे आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हो, या फिर ईमेल कर लो मुझे your Mithun Singh at the rate Gmail dot com पे। पीडीएफ लेने के लिए कुछ नहीं करना आपको, बस ट्वेल्व रुपीज़ का एक छोटा सा स्मॉल अमाउंट मुझे, मुझे जो है सहयोग करना है, कंट्रीब्यूट करना है आपको। बिल्कुल एक पैकेट मैगी के बराबर है, तो इतनी एफर्ट को आप अप्रिशिएट करना चाहते हो तो जस्ट ट्वेल्व रुपीज़ आपको पे करना है। बस आप ईमेल कर लो, मैं आपको मीडियम बता दूंगा, अपना फ़ोन पे या फिर गूगल पे या पेटीएम का नंबर आपको दे दूंगा। तीनों जगहों, जगहों पे अवेलेबल हूं मैं। Thank you so much, you guys are amazing, keep reading, keep learning, keep growing.